दोखास मेमान हमारे साथ मौजूद हैं एके मिश्राजी जिस तरह से केंडर सरकार का रवया रहा पूरे आपरेशन को लेकर वहां की सुरक्षा को लेकर अगर यहां पर दूसरी को पार्टी होती अगर UPA मानलिया अगर होती और विपक्ष में अगर BJP होती तो फिर बहुत तगले तरीके से ग्रोध करती लेकिन कॉंग्रेस ने उस तरीके से इसका ग्रोध नहीं किया विपक्षी पार्टियों ने ग्रोध नहीं किया सबसे ज़्यादा experience उनके पास है, सबसे ज़्यादा experience लीडर उनके पास है, मेरी समझ में फिर भी नहीं आता है, ना तो ये offense, defense और offense, ये BJP पे या दूसरी और पार्टियों पे ये attack भी आजकल उतने अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं, अपना ये defense भी नहीं कर पाते हैं, इसका सबसे बड़ा reason ये है, कि Congress आज की date में, आज की तारीक में, मुझे ये लगता है, कि करतक विमूर सी हो गई है, जहां वो पहले एक number 1 की party होती थी, भक्ष या भी भक्ष में ही रहती थी, अब उसकी हालत ये हो गई है, कि किसी भी तरीके से BJP को रोकने के लिए, उसक कोड़ सोड़ी party होती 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 है, कि कॉमरेस की सिथी ये है, कि Congress की सिथी ऐसे हो गई है, जैसे आप कही अगर मानीचे, तराजू पे तॉलने के लिए जाते है, तो जो में बात होता है, उसके साथ जो चोटे बात रखे जाते है, साव ग्राम के, जो की balancing करने के लिए होते है, तो कॉमरेस का पतन इतना ज्यादा हो गया है, उसके भी हैरानी की बात है, कि आसिक मैं बोलता हूँ, BJP के पास, आज भी हैबर सबसे जाला opportunity किसी के पास, किसी के पास है, राजमेटिक पार्टी के पास, पैन इंडिया पे, पैन इंडिया लेवल पे देखा जाए, तो कॉमरेस के पास है, लेकिन कॉमरेस अपने आपको री structure नहीं कर पा रही है, कॉमरेस अपने आपको re-launch नहीं कर पा रही है, और सबसे हरानी की बात यह है, कि कॉमरेस के जो आला कमान के नेता जो बैठे हुए है, उनके भी मैं TV डिमेट बगरा यह सारी चीज़े मैं देख पा रही है, लेकिन विपक्ष का मजबूत होना इसलिए काफी जादा जरूरी होता है, एक है मिश्रा जी, कुछ दिन पहले समर्तन वापस ले लेना, उसके बाद रैली करना और यह बात समझाना कि राज सरकार ने काम नहीं किया, पीडीपी ने काम नहीं किया, इसलिए हम समर्थन वापस हो रहा था, उस दिन भी आपके इसी तो यहीं पर इसी स्टूडियो में हम लोगों ने डिवेट किया था, और उस दिन शायद मैंने ही ये बोला था, कि ये जो समर्थन वापसी है, ये कोई राजनीत के कारण नहीं है, बलकि एक ये सोची समझी, पोलेट्क बना रहा है, जम्मू कस्मीर के लिए उन्होंने जो 2014 में वाइदे किये थे, वो कहीं न कहीं उतना पूरा नहीं कर पा रहे थे, जितना उन्होंने वाइदा किया था, तो अब सवाल ये है कि किसके सर पे ठीक रहा फोड़ा जाया है वहाँ पे, तो बीजेपी ने जो है, ब पॉलिटिकल लिब्रिन थे, या पॉलिटिकल, मतलब एक राजनेतिक शाजिस जो होती है, उस चीज को अगर देखा जाए, हेल्दी वे में देखा जाए, तो बीजेपी ने ये बहुत एक अच्छा मूव्मेंट लिया था, और इसका फायदा जो है, जो दूसरी पार्टी ह उन्हों ने भी ये बोला था, यहा भई हमारा जो मकसद था, कि धारा 300 इसको रोब करके रखना, उन्होंने उसको रोब करके रखा 3-4 साल तक, सवाल ये है कि यहाँ पे कहीं कोई मुझे ऐसा नहीं लगता है, कि 100% कोई देश भक्ती से ओध्परोथ है, देश भक्ती से और परदेश के कामों से अगर ओत्प्रोथ है तो उसके साथ-साथ उनके जो अपने पॉलिटिकल हित हैं दो हजार उन्निस के इलेक्शन को ले करके वो चीज भी कहीं कहीं मिली हुई है वहाँ पे और इसी चीज का फायदा दोनों पार्टियां उठा रही है जैसे हमने उस दिन जैसे पहले बोला था कि अपने के यह यह चीजे होंगी जैसे ही समर्थन की वाक्षी हुई सरकारे अलग हुई राजजिपाल शासन वहां पे लगा पॉलिटिकल एक्टिविटी शुरू हो गई दोनों के अपने अपने लेबल पे अपने वोट बैंक जहां उनका गड़ है उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटी वोटों का धुरूवी करण वोटों को साधने की प्रक्रिया शुरू हो गई तो मुझे लगता है यहां पे भी एक बार जो देश हीत है उसको दोनों ही पार्टियों ने पीछे छोड़ दिया और अपने राजनेतिक हित को आगे कर दिया एके मिश्नाजी क्या हाल ही में कुछ गतिविधियां वहां पर हुई कठुआ कांड दुआ एक पत्रकार की हत्या हुई एक जवान को अगभा करके उसको महां पर मार दिया उसको शहीत कर दिया गया च्या यह सारी परिस्तिति जो बनी है यह मौहल जो बना है क्या इसकी वज़े से भी बीजेपी ने घवरा के डर के जल्दी से समर्थन वापस ले लिया आप इसको ऐसे देखिए और वो क्या डिवीवर कर रहे है यहां पर एक बहुत बड़ा गया पिशले चार सालों में जितनी वी चोटी अपर क अंधशिसे लुच्पा घ्टना है 지금 ओपर यह बहुत होता है और चुकि J&K, especially काश्मीर देखा जाए, तो वो एक ऐसा पार्ट है कि जो भी काश्मीर में होता है, उसका पूरा बहुत जबर्दस्त मनो बेग्यानिक प्रभाव या दबाव पूरे इंडिया पे बनता है, अगर ये वहाँ नहीं किकते हैं या अपने प्रामिसेस को ये डिल में आ गया थे हैं और इसके कारण इन्हों ने एक रणीत ही अपनी बनाई देखिए, ये आल अफ सटेन नहीं हुआ है, आप BJP के मेकनिजम काम करने के तरीके और मोटर्स आपरेंडी को समझेए, मेरे चाहर से मैं ही एक ऐसा पहला आत्मी हूँ जो मैं शुरू से बोलता फ्रॉम डे वन जब इनों ने जोईन किया था, उसी दिन BJP के दिमाग में ये पूरा चक्र व्यू बना हुआ था, कि हम अभी जोईन करते हैं, उसके बाद हमें कब यहां से आउट होना है, और उसका रीजन है, देखिए, दोनों पार्टियां एक्टम बिप्रीत पार्टी के साथ वो जुब गई और उसको सीम बनाया, अगर बीजेपी का सीम होता तो मैं मान सकता था वाई, उस मूत्य में दना है, इनके अलाएं पहले से तस्वीर साथ थी, कि जब तक खिच रही है, तक खिचेगी, रिष्टे शायद पूरे इतने लंबे वक्त तक भी इतना भी उम्मीद नहीं था, शायद देखे मिश्रा जी इतना ये खिच गया, शायद इतनी भी उम्मीद नहीं थी झाल